बीडियल भारत डैनामिक्स लिमिटेड की तरफ से एक वेकंसी आई है जिसके बारे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसमें आई टी डिपलोमा और डिगडी तीनों वालों के लिए वेकंसी है इसमें थ्री एर्स का डिपलोमा मिनिमम क्वालिफिकेशन है और टेकनिकल फिल्ड की जोंवी सारी वेकंसी आती है ओल ऑवर इइंडिया से इस तरल पर आपको मिलती रहते है चलिए वीडियो को स्टाल करते है टेकनिकल फिल्ड की कोई भी लेटेश्ट इंफोर्मेशन के लिए आप लोग मिरे टेलिग्राम चल से जोयन होकर किड़ा सकते वीडियो के description में link दिया गया है या KKS Indian आप लोग टेलिग्राम पर सर्च करके भी यहाँ पर join हो सकते हैं जिसपे कि आपको latest notice update जो भी मिलती रहती है यहाँ पर मैं डाल देते हैं देख सकते हैं यह इसका official advertisement notice है भारत dynamics limited के तरफ से यह vacancy आ रही है ताकि जो भी candidate इसके लिए eligible ना हो उन लोगों का time जो है waste ना हो तो जो भी इसे candidate है जो ITA कर रखे हैं और diploma कर रखे हैं वो लोग इसमें eligible हैं और degree वालों में आपका non-tech qualification है B.E.B.Tech वाले के लिए इसमें vacancy नहीं है इसमें आपका exams नहीं होने वाला है कोई भी आपका इसमें जो भी mark आया है diploma में उसका 75% और 10% आपका experience कर लेगा और 15 mark आपका interview कर रहेगा तो इसी कितार आधार पर आपका इसमें selection होने वाले है तो चली details में आपको मैं बताता हूँ तो देख सकते हैं इसमें जो आपका पहले नमर post जो है यहाँ पर भारत dynamics limited के तरफ से 80 post है यहाँ पर आपको देखने करें मिल जागा जिसमें की अलग-अलग यहाँ पर post का नाम दिया गया है project assistant, project diploma assistant जो की अलग-अलग post के लिए यहाँ पर अलग-अलग state में अलग-अलग district में यह तेलंगाना के वहाँ पर vacancy को recruit किया गया इसमें minimum one year का आपका experience required है और यह diploma वालो के लिए है और नीचे में आपको ITA वालो के लिए दिख जाएगा अलग-अलग trade का जिसमें की 44 post के लिए vacancy है अब डिपलोमा में कौन-कौन से branch है तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा जो कि आप लोग देख सकते हैं पहले नमर में है mechanical वालो के लिए three year का diploma होना चाहिए आपका mechanical engineering में जो किसी भी state या central government से उसके बाद आप लोग देख सकते हैं electronics के लिए three year का diploma होना चाहिए electronics engineering में उसके बाद three year का diploma electrical engineering में उसके बाद computer science और उसके बाद यह है tool and design tool design के लिए अगर आप लोग इसमें diploma कर रखे हैं तो आप लोग इसमें apply कर सकते हैं degree वालो के लिए यहाँ पर देख सकते हैं commerce या business administration में आपका होना चाहिए degree और नीचे में दिया गया है any degree in science या economics तो अगर आप लोग graduation कर चुके हैं तो इस post के लिए apply कर पाएंगे degree वाले और idea वालो के लिए यहाँ पर देख सकते हैं जो ssc जो आपका तेंथ के बाद idea कि अलग-अलग trade में दिया गया है देख लीजेगा तो इसमें apply कर सकते हैं इसमें भी one year का experience required है जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस की बात करें तो इस आपका यहाँ पर दिया गया है minimum 18 years तो होना ही चाहिए और आपका maximum age limit अलग-अलग category के अनुसार से यहाँ पर दिया गया है 28 years आपका होना चाहिए 25-2022 के अनुसार से बात करें seld की तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपको first year में जो seld मिलेगी 25,000, second year में आपको 26,500, third year में 8,000 और fourth year में 29,500 यह आपको इतनी seld अलग-अलग year में मिलने वाली है यह थी diploma वालों के लिए और ITA वालों के लिए बात करें तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद इसमें selection procedure की बात करें तो मैंने आपको बताया कि selection procedure आपका जो भी academic qualification में mark आया है उसका 75% या 75 marks लिया जाएगा उसके बाद आपका 10 marks आपका जो relevant post qualification experience है उसके अधार पर मिलेगा 1 year का 3 marks, 2 year का 6 marks और 3 year का या उससे ज़्यादा का 10 marks maximum 10 marks आपको मिलेगा experience का interview के लिए 15 marks, total 100 marks पर आपका selection होने वाली है जो भी candidate इसमें apply करेंगे उन लोगों का 1 is to 10 ratio में उन लोगों को shortlist किया जाएगा interview के लिए बुलाए जाएगा और उसके बाद जो भी candidate इसके लिए interview में अच्छा perform करेंगे उन लोगों को job होने वाली है application fee की बात करें तो आप लोग application fee में आप लोग देख सकते हैं UR, OBC और EWS candidate इसमें 200 रुपया application fee pay करने होंगे और जो भी इसके candidate हैं जो इसके अलावे हैं उन लोगों के लिए इसमें कोई भी application fee pay करने की जरूरत नहीं है General Condition में आप लोग यहाँ पर पर सकते हैं Only Indian Nationals are eligible to apply तो जो भी इसे candidate हैं All India से कहीं से भी बिलों करते हैं तो आप लोग इसमें apply कर सकते हैं इसके लिए जो cut-off date रखा गया है as calculation का या qualification का या experience का 25-2022 है इस date से पहले का आपका certificate issue होने चाहिए अब बत करते हैं कि इसमें apply किसे करना है अगर आप लोग इसमें eligible होते हैं interested होते हैं तो कैसे apply करना है तो इसको online apply करने होंगे वीडियो के description में जाईए apply online का link मिलेगा उस link पर click किजिए link पर click करने के बाद आप लोग वहाँ पर जिस page से ये apply होता है वहाँ पर redirect हो जाओग apply online का या आप लोग यहाँ पर भी जा करके apply कर सकते हैं apply करने के बाद आपको hard copy इसका address पर send करना होगा जो कि आप लोग यहाँ पर पर सकते हैं last date for of receipt of hard copy of the application form along with all mandatory documents mentioned at para 9 above तो है 13-6-2022 इस date से पहले आप लोग जो hard copy है उसको भी इसके official address पर send कर दीजेगा 46-2022 तक इसको apply क हो चुका है तो आप आप इसको समझे होंगे जो भी main information था मैंने आपको बता दिया फिर भी अगर आपके मन में कोई confusion.query रह गया होगा तो नीचे comment करके पूछ सकते हैं मैं आप लोग से next video मिलता हूं किसी new job और information के साथ तब तक ले सुक्रिया और thank you video को like share subscribe जरूर से कर द लिएगा वहाँ पर latest update कोई भी आती है तो मैं डाल देता हूं जिसे के आप updated रह सकते हैं